Namaskar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पर। जैसे आप देख रहे हैं इस वीडियो में हम Taste करने जा रहे हैं Cadbury के dark milk salted caramel rich and creamy chocolate bar को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे इसके पैकिंग से। तो पैकिंग यहाँ पे आप देख सकते हो कार्डबोर्ड बॉक्स में जो ये चॉकलेट बार आपको देखने मिलती है। तो बहुत अच्छी पैकिंग है इसकी। कार्डबोर्ड बॉक्स जो एकदम प्रीमियम यहाँ पे देखने मिलता है, जिस तरह से इन्होंने कलर कॉम्बिनेशन किया है और ये जो इलस्ट्रेशन है, ये फोटो, इसे जो आप फील कर सकते हो इस तरह से। तो बहुत अच्छी जो इसकी पैकिंग यहाँ पे जो आपको देखने मिल जाती है इस तरह से। साथ ही में यहाँ पे इन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन दी है, जैसे कि 100% सस्टेनेबली सोर्स कोका से जो इस चॉकलेट बार को बनाया गया है। यहाँ पे कैलोरी काउंट दिया, मतलब अगर आप 18 ग्राम जो इस चॉकलेट बार को जो कंज्यूम करोगे तो आपको 101 कैलोरीज इसमें से मिलेगी। साथ ही में बात करते हैं इसके नेट कंटेंट की, तो नेट कंटेंट जो पीछे की तरफ आपको देखने मिल जाएगा जो कि 72 ग्राम। उसी के साइड में जो इसकी प्राइसिंग देखने मिल जाएगी जो कि है 99 रुपीज़। साथ ही में बात करते हैं इसके इंग्रीडियंट्स की, जो ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे प्रोप्राइटरी फूड, तो यहाँ पे सारे इसके इंग्रीडियंट्स हैं यहाँ तक, इसे भी आप जो पॉज करके पढ़ सकते हो। उसी के ऊपर जो न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन देखने मिलेगी पर 100 ग्राम के हिसाब से यहाँ पे इन्होंने दी है। फिर बात करते हैं इसके शेल्फ लाइफ की, तो जो इसकी शेल्फ लाइफ को जो है मैन्युफैक्चरिंग डेट नीचे की तरफ देखने मिलेगी नेट कंटेंट के ऊपर, और उसी के साइड में जो इसकी शेल्फ लाइफ बताई गई है 11 months from date of manufacturing. तो बहुत अच्छी बात है, लॉन्ग लास्टिंग इसकी शेल्फ लाइफ आपको देखने मिल जाती है। साथ ही में यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इन्होंने दी है एलर्जन इन्फॉर्मेशन, तो आप इसे जो है पॉज करके पढ़ सकते हो इस तरह से। यहाँ से एलर्जन इन्फॉर्मेशन उसी के नीचे दिया गया है मैन्युफैक्चर्ड बाय, मैन्युफैक्चर्ड एट, और स्टोरेज इन्फॉर्मेशन दी है किस तरह से आपको स्टोरेज कंडीशन में इसे रखना है, कौन से टेम्परेचर पे रखना है। प्रोडक्ट क्वालिटी से अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हो तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, इस मेल आईडी पे इनके इनको लिख सकते हो, मेल लिख सकते हो। और साथ ही में यहाँ पे इन्होंने कुछ इस कोका के बारे में बताया है, जो कोका जो है ये लेते हैं जिन फार्मर्स से उन्हें जो प्रोटेक्ट करने में हेल्प कर रहे हैं। और उसके बारे में और भी जानना है तो यहाँ पे आप जो है W W W dot coca life dot org पे जो है सर्च करके जो है बहुत इन्फॉर्मेशन जो इसके बारे में जो आप ले सकते हो कि ये एग्जैक्टली क्या है इनिशिएटिव Cadbury की तरफ से। तो अभी जो इसे ओपन कर लेते हैं और Taste कर लेते हैं। तो यहाँ से जो हम इसे ओपन करेंगे तो मैं इसे कट ही कर देता हूँ। तो ओपन करते ही कार्डबोर्ड बॉक्स के अंदर जो हमें ये प्लास्टिक का रैपर जो है देखने मिल जाता है इस तरह से। और इसकी भी पैकिंग बहुत अच्छी है, मैट फिनिश प्लास्टिक है। तो इसे मैं कट ही कर देता हूँ इस तरह से, ताकि आपको ठीक से जो इसे ओपन करके दिखा पाऊँ। ओके, तो इस तरह से जो हमें क्यूब्स के शेप में जो है ये डेयरी मिल्क देखने मिलती है, dark milk sorry instead of Dairy Milk Cadbury dark milk. तो यहाँ से मैंने इसे तोड़ दिया है पहले, तो क्यूब्स पे लिखा गया है Cadbury Cadbury Cadbury. तो जहाँ से हमने इसे तोड़ा है वही मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें ये जो है सॉल्टेड कैरेमल है, जैसे कि उन्होंने इसमें दिखाया इलस्ट्रेशन में, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से। तो अभी जो इसे मैं Taste करता हूँ, बहुत अच्छी Taste है। कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेमल एंड ये डार्क चॉकलेट जो इन्होंने यूज़ किया है उसकी बहुत अच्छी Taste आ रही है। बस की कैरेमल जो है थोड़ा ज़्यादा क्रंची है, मतलब आपको बीच में थोड़ा सा ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा। कैरेमल के जो छोटे छोटे इन्होंने जो है दाने जो इसमें ऐड किए हैं उन्हें अगर आप चबाते टाइम जो है आपको थोड़ा सा जो है ज़्यादा मतलब ओवर क्रंची लग रहा है मुझे, शॉर्ट में कहूँ तो मैं। लेकिन बहुत अच्छा ब्लेंड है डार्क चॉकलेट एंड कैरेमल का। लेकिन जो कैरेमल है छोटे छोटे इन्हें चबाना थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है मुझे, लेकिन जैसे आप उसे चबा दोगे तो आपको जो है बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन की Taste आएगी with dark chocolate and caramel. तो डेफिनेटली डिफरेंट Taste है, डिफरेंट फ्लेवर है Cadbury Dark Milk wise salted caramel flavour वाला। तो आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हो। अगर आपको कैरेमल पसंद है, कैरेमल एंड चॉकलेट का कॉम्बिनेशन, तो आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हो। बहुत अच्छा Taste है, बहुत डिफरेंट Taste है। तो ये तो हमारा वीडियो इस Cadbury dark milk salted caramel rich and creamy chocolate bar का। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को नीचे कमेंट कीजिए, सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।